हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Vishal Gautam seven eight three पर। आज है 16 मार्च 2023 और आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूँ 16 मार्च 2023 के डेली Current Affairs के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाली है। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर लीजिए ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूं सबसे पहले आप उस वीडियो को देख पाएँ। आज की इस वीडियो की PDF फाइल आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। तो आप पूरा वीडियो को ध्यान से देखिए और वीडियो के लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन भी पूछूंगा, उस क्वेश्चन का सही आंसर आपको कमेंट में बताना है। तो चलिए चलते हैं अपने टॉपिक की ओर। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस कब मनाया गया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी 15 मार्च। तो हाल ही में विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस 15 मार्च को मनाया गया है। विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस को पहली बार 15 मार्च उन्नीस सौ बासठ के दिन अमेरिकी राष्ट्रपति जॉन एफ कैनेडी ने उपभोक्ता अधिकारों को परिभाषित किया था और तभी से 15 मार्च को विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में हिंद महासागर में कौन सा बहुपक्षीय नौसेना अभ्यास शुरू हुआ है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए ला पेरोस 2023। तो हाल ही में हिंद महासागर में ला पेरोस 2023 बहुपक्षीय नौसेना अभ्यास शुरू हुआ है। समुद्री अभ्यास ला पेरोस 2023 का तीसरा संस्करण 13 से 14 मार्च 2023 तक भारत, ऑस्ट्रेलिया, फ्रेंच, जापान और संयुक्त राज्य अमेरिका की नौसेनाओं के बीच हिंद महासागर क्षेत्र में शुरू हुआ। यह एक द्विवार्षिक अभ्यास है जो फ्रांसीसी नौसेना द्वारा आयोजित किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में एससीओ पर्यटन मंत्रियों की बैठक 2023 की मेजबानी कहाँ की जाएगी? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी काशी। तो हाल ही में एससीओ पर्यटन मंत्रियों की बैठक 2023 की मेजबानी काशी में की जाएगी। भारत 17 से 18 मार्च 2023 को काशी में शंघाई सहयोग संगठन पर्यटन मंत्रियों की बैठक की मेजबानी करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में टेस्ट क्रिकेट में कौन सबसे कम गेंद में 50 विकेट लेने वाले भारतीय खिलाड़ी बने हैं? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी अक्षर पटेल। ये हैं अक्षर पटेल और यही टेस्ट क्रिकेट में सबसे कम गेंद में 50 विकेट लेने वाले भारतीय खिलाड़ी बने हैं।
अक्षर भारत के लिए सबसे कम गेंद फेंककर 50 विकेट लेने वाले गेंदबाज बने। उनसे पहले भारत के लिए सबसे तेज 50 विकेट लेने का रिकॉर्ड जसप्रीत बुमराह के नाम था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में नितिन गडकरी ने किस शहर में पहली मेथनॉल से चलने वाली बसों का अनावरण किया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, बेंगलुरु। तो हाल ही में नितिन गडकरी ने बेंगलुरु शहर में पहली मेथनॉल से चलने वाली बसों का अनावरण किया है। इस परियोजना का उद्देश्य उत्सर्जन के स्तर को कम करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस महिला को भारत की सी चेंजेस क्लाइमेट की राजदूत नियुक्त किया गया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, श्रेया घोड़ावत। तो श्रेया घोड़ावत को भारत की सी चेंजेस क्लाइमेट की राजदूत नियुक्त किया गया है। जलवायु उद्यमी श्रेया घोड़ावत को 13 मार्च 2023 को सी चेंजेस क्लाइमेट के लिए भारत का राजदूत नियुक्त किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस शहर में भारत का पहला जियोलॉजिकल पार्क स्थापित किया जाएगा? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, मध्य प्रदेश राज्य के जबलपुर में। तो हाल ही में मध्य प्रदेश राज्य के जबलपुर शहर में भारत का पहला जियोलॉजिकल पार्क स्थापित किया जाएगा। भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण ने देश के पहले जियोलॉजिकल पार्क की स्थापना हेतु मंजूरी प्रदान कर दी है। यह जियोलॉजिकल पार्क मध्य प्रदेश के जबलपुर जिले में नर्मदा नदी के तट पर स्थित लम्हेटा गांव में बनाया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश ने विभिन्न क्षेत्रों में शहर के विकास का मार्गदर्शन करने के लिए 2041 के लिए मास्टर प्लान जारी किया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, दिल्ली। तो केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली ने विभिन्न क्षेत्रों में शहर के विकास का मार्गदर्शन करने के लिए 2041 के लिए मास्टर प्लान जारी किया है। दिल्ली विकास प्राधिकरण ने मास्टर प्लान फॉर दिल्ली 2041 का मसौदा जारी किया है, जिसका उद्देश्य विभिन्न क्षेत्रों में शहर के विकास का मार्गदर्शन करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य में 20 से 23 मार्च तक चौथी एशियाई खो खो चैंपियनशिप का आयोजन होगा? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, असम। तो हाल ही में असम राज्य में 20 से 23 मार्च तक चौथी एशियाई खो खो चैंपियनशिप का आयोजन होगा। पुरुषों और महिलाओं के लिए चौथी एशियाई खो खो चैंपियनशिप 20 से 23 मार्च 2023 तक असम में आयोजित की जाएगी। कुल मिलाकर भारत देश और मेजबान भारत प्रतियोगिता में भाग लेंगे। असम जो राज्य है, इसकी स्थापना 26 जनवरी 1950 को हुई थी। असम की राजधानी दिसपुर है। मुख्यमंत्री हैं हेमंत बिस्वा शर्मा और राज्यपाल हैं गुलाब चंद कटारिया।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश में जनता के लिए एशिया का सबसे बड़ा ट्यूलिप गार्डन खोला जाएगा? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, जम्मू कश्मीर। तो हाल ही में केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर में जनता के लिए एशिया का सबसे बड़ा ट्यूलिप गार्डन खोला जाएगा। इंदिरा गांधी ट्यूलिप गार्डन श्रीनगर कश्मीर, जो एशिया का सबसे बड़ा ट्यूलिप गार्डन है, 19 मार्च 2023 जनता के लिए खुलेगा। इस उद्यान को सिराज बाग के नाम से भी जाना जाता है। अब जानते हैं केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर के बारे में। जम्मू कश्मीर की स्थापना 31 अक्टूबर 2019 को हुई थी। जम्मू कश्मीर की दो राजधानियां हैं, श्रीनगर है गर्मियों के लिए और जम्मू तवी है सर्दियों के लिए। जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल हैं मनोज सिन्हा। तो एक बार सभी प्रश्नों का रिवीजन कर लेते हैं। हाल ही में विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस कब मनाया गया है? तो हाल ही में विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस 15 मार्च को मनाया गया है। हाल ही में हिंद महासागर में कौन सा बहुपक्षीय नौसेना अभ्यास शुरू हुआ है? तो हाल ही में हिंद महासागर में ला पेरोस 2023 बहुपक्षीय नौसेना अभ्यास शुरू हुआ है। हाल ही में एससीओ पर्यटन मंत्रियों की बैठक 2023 की मेजबानी कहाँ की जाएगी? तो हाल ही में एससीओ पर्यटन मंत्रियों की बैठक 2023 की मेजबानी काशी में आयोजित की जाएगी। हाल ही में टेस्ट क्रिकेट में कौन सबसे कम गेंद में 50 विकेट लेने वाले भारतीय खिलाड़ी बने हैं? तो हाल ही में टेस्ट क्रिकेट में अक्षर पटेल सबसे कम गेंद में 50 विकेट लेने वाले भारतीय खिलाड़ी बने हैं। हाल ही में नितिन गडकरी ने किस शहर में पहली मेथनॉल से चलने वाली बसों का अनावरण किया है? तो हाल ही में नितिन गडकरी ने बेंगलुरु शहर में पहली मेथनॉल से चलने वाली बसों का अनावरण किया है। किस महिला को भारत की सी चेंजेस क्लाइमेट की राजदूत नियुक्त किया गया है? तो श्रेया घोड़ावत को भारत की सी चेंजेस क्लाइमेट की राजदूत नियुक्त किया गया है। हाल ही में किस शहर में भारत का पहला जियोलॉजिकल पार्क स्थापित किया जाएगा? तो हाल ही में मध्य प्रदेश राज्य के जबलपुर में भारत का पहला जियोलॉजिकल पार्क स्थापित किया जाएगा। किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश ने विभिन्न क्षेत्रों में शहर के विकास का मार्गदर्शन करने के लिए 2041 के लिए मास्टर प्लान जारी किया है? तो केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली ने विभिन्न क्षेत्रों में शहर के विकास का मार्गदर्शन करने के लिए 2041 के लिए मास्टर प्लान जारी किया है।
हाल ही में किस राज्य में 20 से 23 मार्च तक चौथी एशियाई खो खो चैंपियनशिप का आयोजन होगा? तो हाल ही में असम राज्य में 20 से 23 मार्च तक चौथी एशियाई खो खो चैंपियनशिप का आयोजन होगा। हाल ही में किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश में जनता के लिए एशिया का सबसे बड़ा ट्यूलिप गार्डन खोला जाएगा? तो हाल ही में केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर में जनता के लिए एशिया का सबसे बड़ा ट्यूलिप गार्डन खोला जाएगा। तो हमने सभी प्रश्नों का रिवीजन अच्छी तरह से कर लिया है। कल की वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था, हाल ही में केंद्र सरकार ने बीएसएफ भर्ती में पूर्व अग्निवीरों के लिए कितने प्रतिशत आरक्षण की घोषणा की है? इस क्वेश्चन का सही आंसर था ऑप्शन ए दस प्रतिशत। तो हाल ही में केंद्र सरकार ने बीएसएफ भर्ती में पूर्व अग्निवीरों के लिए दस प्रतिशत आरक्षण की घोषणा की है। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन है, भारत और किस देश की नौसेना के बीच अरब सागर में समुद्री साझेदारी अभ्यास आयोजित किया गया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर आपको कमेंट में बताना है। अगर आपको ये वीडियो आज की हेल्पफुल लगी हो तो आप इस वीडियो को अपने दोस्तों के पास ज़रूर शेयर करना और अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। तो चलिए चलते हैं। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।